इरान युद की टैंशन के बीच तुर्की के राश्वपती ने नितनियाहू को नई धमकी देती है प्रेसिडेंट एर्दुआन ने इसराइल को दुनिया का दुश्मन बताते हुए बहुत जल्ड आक्शन लेने का एलान किया है अल्बानिया दौरे पर पहुँचे अर्दुआन की तरह इरान भी अब अरब देशों की गोल बंदी में जुटा हुआ है इस बीच साओधी क्राउन प्रिंस मुहमद बिन सल्मान की एक तस्वीर ने अमेरिका को दहला दिया है लेबनन की तरफ से हेजबुला द्वारा दागे गए मिसाइल रॉकेट लगातार इसराइल को परिशान कर रहे हैं कुछ ऐसे मिसाइल या रॉकेट होते हैं जिनको हम जाने देते हैं उन पर अपने संसाधन को खर्च नहीं करते कई सारी कबरें यहां पर देखिए तबाह हो गई है एक रॉकेट आके गिरा है जिसकी वज़े से तबाही का जो मंजर है आप देख सकते हैं यहां पर देखिए जैसे बम के धमाकों के साथ बेरूत की तस्वीर बदल रही है जैसे जैसे रॉकेट की बोचार से तलवीव की शकल बदल रही है उतनी ही तेजी से खाड़ी में खेमे बदल रहे हैं इसराइल के खिलाफ मोस्ट पाफुल ग्रूप बन रहा है इस ग्रूप में होड ये लगी है कि जल से जल एरान से दोस्ती की जाए और इसराइल के साथ अमेरिका को हद में लाया जाए कई तस्वीरें हैं जिन्होंने अमेरिका और इसराइल की टेंशन बढ़ा दिये तस्वीर नमबर वन देखिये जहां तुरकी नेवी का शिप लिबनान में एंट्री कर रहा है शिप पर तुरकी के किलर कमांडो आक्शन मोड में दिख रहे हैं दूसरी तस्वीर अलबानिया से आई है जहां प्रेजिडेंट अरदुआन इसराइल विरोधी गुट के विस्तार के लिए पहुँचे है तीसरी तस्वीर तो ऐसी है जिसने इसराइल और अमेरिका दोनों का थर्रा दिया है सौधी अरब के रियाद में क्राउन प्रिंस सल्मान से इरान के विदेश्पंद्री की मुलाकात ने अरव वर्ल्ड में नए समीकरण पर मोहल लगा दी है वार जोन में दिख रहे बारूदी तहलके से ज्यादा तपिशन तस्वीरों में है तहरान में जल रहे इसराइल और अमेरिका के जंडे क्या कह रहें क्या इरान में सौधी अरब को साध लिया है क्या खाड़ी के सभी पावर्फुल नेशन पर खामिनेई की अपील असर कर गई है साथी क्राउन प्रिंस मुहम्मद बिन सल्मान और इरान के विदेश मंतरी अब्बास अराक्ची की मीटिंग में युद्ध तनाव पर चर्चा हुई है प्रिंस सल्मान ने इरान के विदेश मंतरी से वार टेंशन कम करने का वादा भी किया है साओधी प्रिंस से मीटिंग के बाद इरान के विदेश मंतरी कतर का दोरा करेंगे खाडी में अमेरिका के सबसे करीबी दो मुल्क साओधी अरब और कतर को माना जाता है अगर ये दोनों देश इरान के खेमे में गए तो इसराइल का बचना मुश्किल होगा वजए ये भी है कि तुर्की जैसा ताकतवर देश अरब वर्ड में फूट डाल कर खुद को खलीवा साबित करने में लगा है हिस्ड़ में जारिमि सराइल में अरिश में मत कुंतरस कर दोतlenी आरब बार्में एल आख्जा स driving एाल्सी है जारिमि में पलिएा ऊक्किन.'" अरुनों किन एल्गे एिर्दीप्टिए्यूしか पिएवे सकतिता है उतना ही वार जोन में उसे जटके लग रहे हैं इसराइल की धर्ती धर्रा रही है इसराइल के आसमान में बारूब का बवंडर उठ रहा है कभी रॉकेट अटैक तो कभी ड्रोन से मिसाईले पंड रही इस्राइल के चप्पे चप्पे पर दुष्मनों के धमाते की छाप दिखाई देने लगी है लेबनान से लगी इस्राइल की सरहथी शहरों में अब किसी को सलामत होने की गारंटि नहीं है मैं इस वक्त इसराइल लिबनान के बॉर्डर के बेहद करीब एक गाउं में हूँ जहां 8 अक्टूबर को दो पहर एक बजे एक साथ कई दरजन रॉकेट से हिजबुल्ला ने हमला किया था और उनके निशान आप अब भी गाउं में जो घर है उनकी दिवारों पर देख सकते हैं छोटे छोटे छेद यहां पर हुए हैं हलाकि जो रॉकेट है वो गिरा था दूसरी बिल्डिंग पर ये देखिए सामने की जो बिल्डिंग है उस पर रॉकेट गिरा था और उसकी वज़द से दिवारें काली पड़ गई है हिजबुला के हमले में इसराइल को भारी नुकसान हुआ है आईडियेफ के टॉप कमांडर को नईम कासिम के लड़ाकों ने धेर कर दिया है इसराइल पोसिस की आलन ब्रिगेट की 5030 वी बिटालियन के साज़ट मेजर रोनी गनिजाते हिजबुला के हमले में मारे गए हैं ग्राउंड बैटल में अब तक हिजबुला ने इसराइल के 12 सोल्जर्स को धेर किया है अपने अफसर की मौत के बाद इसराइल ने हिजबुला के दो कमांडर मार डाले हैं जिसमें एक एहमद मुस्तगा, अलहाज, अली और दूसरा मुहम्मद अली हमदान बताये गया है इसबुला के दोनों टॉप कमांडर अंटी टैंक पोर के कमांडर थे, दो टॉप कमांडरों की मौत का बदला लेने के लिए इसबुला ने इसराइल कबरिस्तानों को भी बारूट से पाड़ दिया कि यहां की धार्मिक मान्रता के मुटाबिक उनको भी शानती नहीं और आप यहां पर देखिए कि यह पूरा कबरिस्तान टुट पूला यहां पर देखिए यह गभाही दे रही है तस्वीरें कि लोग जो हैं वो यहां पर अपने प्रेजणों को देखने आ रहे हैं खबर पता लगी है कि कबरिस्तान के उपर रॉकेट हमला हुआ है वो लोग अपने प्रेजनों की देखिए यहाँ पर कबरें देखने आ रहे हैं और लोग यहाँ पर लगातार जो अटेक हुआ है रॉकेट से उसको देखने आ रहे हैं हिजबुला फाइटर इसराइल के किर्याच शमोना से आगे बढ़कर अब बैत हिलेल और मयान बारूच तक मार कर रहे हैं गैली ली में हिजबुला के रॉकेट के छर्रे से छलनी दिवारें हर जगा देखी जा सकती हैं हिजबुला के हमलों में आई तेजी की वज़ा से रदवान फोस के नए कमांडर की तैनाती है इसराइल मीडिया के मुताबिक रदवान फोस के पूर्फ कमांडर हैतम अली तबातबाई को हिजबुला के मिलिटरी ओपरेशन का चीफ बनाए गया है हैतम अली के साथ मिलिटरी लीडर्शिप में जिहाद काउंसिल के मेंबर मुहम्मद हैदर को भी सैन्ने ओपरेशन का जिम्मा सौपा गया है वहीं हाशिम सैफुद्दीन की मौत की बाद हिजबुला की पॉलिटिकल विंग का चीफ अब नईम पासिम को बनाए गया है नए कमांडरों की यही तिकड़ी नेतन याहू से नसरल्ला की मौत का बदला लेगी लेकिन अमेरिका के रहते ये मुम्किन नजर नहीं आ रहा है सूपर पावर्ण ने इसराइल को इतने हतियारों से लैस कर दिया है कि उसे युद्ध में परास्त करना हिजबुल्ला तो क्या कैई देशों के भूते की बात नहीं ब्राउन यूनिवर्सटी के कॉस्ट ओफ वार प्रोजेक्ट की एक नई रिपोर्ट से पता चला है कि अक्तूबर 2023 से अब तक अमेरिका ने इसराइल पर 22.76 बिलियन डॉलर खर्च किये है अमेरिके हतियारों के आपूर्ती में लगबग 57,000 तोप खाने के गोले तोपों के लिए 36,000 राउंड गोला बारू 20,000 M4A1 राइफले 14,000 अंटी टैंक मिसाइले और 8,700 Mk 82 500 पाउंड बं शामिल है इसराइल के लडाकू जैट हो या फिर डिफेंस सिस्टम सब के सब सूपर पावर के बजट से चल रहे है इसराइल के आइरन डोम और डेविट स्लिंग एर डिफेंस सिस्टम के लिए अमेरिका ने 4 बिलियन डॉलर आइरन बीम लेजर एर डिफेंस सिस्टम के लिए एक दिशमलव दो बिलियन डॉलर की मदद दी है अमेरिका ने इसराइल को 14,100 Mk 84 अंगाइड दो हजार बं 3,000 जॉइन डाइरेक्ट अटाक मुनीशन डम टु स्मार्ट बं ट्रांस्फोर्मर किट 3,000 हेलफायर मिसाइल 2,600 धाइसो पाउंड जीबियू 39 छोटे बं 1,800 M141 बंकर बस्टर बं 36,000 नाइट विजन डिवाइस 200 स्विच ब्लेड ड्रोन 100 से ज्यादा स्काइडियो एक्स ड्रोन और 75 जॉइंट लाइट टेक्टिकल वेहिकल भी दिये है इसराइल को एमेरजंसी डिलिवरी के लिए 4.4 बिलियन डॉलर का बजट अलग से रखा गया है यानि पूरी दुनिया एक तरफ और इसराइल एक तरफ अमेरिका इसराइल के साथ युद्ध में है हर तरफ से है चाहे हत्यार हो चाहे बाहुबल हो चाहे आटमबम हो इसराइल को जिसकी जरूरत होगी »सुपर पावर« वो देगा लेकिन युद्ध में कभी भी इसराइल को जुकने नहीं देगा अमेरिका की यही गयरंटी नितन याहू को सभी दुश्मनों से भिर्णने की पावर देती है सूपर पावर का इसराइल के साथ खड़े रहना उसकी जीत और वजूद दोनों के लिए जरूरी भी है वन्ना बारूत के धेर पर बैठे इसराइल को इरान और तुर्की जैसे दुश्मन देश कभी भी जला कर राह कर सकते हैं इरान ने एक अक्टूबर को इसराइल पर 200 मिसालों से हमले करके सभी को चौका दिया था तब से दुनिया भर के वार एक्सपर्ट्स ये देखने को बेचेन है कि इसराइल इरान से बदला कैसे लेता है अब लगवग 9 दिन बाद इसराइल ने ऐसा दावा किया है जो इरान के ताबूत में आकरी कील साबित हो सकती है इरान पर इसराइल बहुत बड़ा हमला करनी जा रहा है और उसकी तयारी पूरी हो चुकी है हमले को तयार इसराइल देखते रह जाओगे खामनेई एक अक्तूबर 2024 को भले ही इरान ने इसराइल पर 200 बलिस्टिक मिसाइल इंदाग कर दुनिया को चौका दिया हो लेकिन अब इरान के मिसाइल हमले के 9 दिन बाद खाबर आ रही है कि इसराइल अब इरान का हाल हेजबुल्ला और हमास से भी बुरा करने जा रहा है इसराइल में पिछले 9 दिनों से एक ऐसे हमले की खौफ़नाक और भयानक तयारी चल रही है जिसके बारे में शायद इरान को पक्के तोर पर पता नहीं है इसराइल के प्रदान मंत्री नेतन याहू इरान पर हमला करने को लेकर अमेरिकी राष्टपती बाइडन से 50 मिनट तक बातचीत कर चुके हैं इधर इसराइल के रक्षा मंत्री यौफ गैलनेट ने इरान पर हमले का ऐसा इशारा किया है जिसने पूरे मिडलीस्ट में हटकंप मचा कर रख दिया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल के इस हमले की बनक मिलने के बाद से इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई की रातों की नीद उल गई है जरा देखे इसराइल के रक्षा मंत्री यौफ गैलन्ट ने क्या कहा है इरान को समझ नहीं आएगा क्या हुआ और कैसे हुआ यौफ गैलन्ट ने कहा कि इरान पर इसराइल का हमला घातक और सटीक होगा और इस हमले की इरान को भनक तक नहीं होगी इरान को समझ नहीं आएगा कि क्या हुआ और कैसे हुआ यौफ गैलन्ट का ये बयान इसराइल पर इरान के मिसाईल हमलों के जवाब में आया है के परमानू ठिकानों पर भी बहुत बड़ा हमला कर सकता है पचास मिनट में हुई सीक्रेट डील उला दो इरान के आटमी ठिकाने लगबख सौ घंटे से दुनिया भर की मीडिया में ये दावे किये जा रहे हैं इरान ने जमीन के नीचे एक बहुत बड़ा परमानू परिक्षन किया है दावा किया जा रहा है कि इसराइल ने पिछले 120 घंटे में इरान में आयर भुकम और परमानू बंका परिक्षन के दावों का सीक्रेट पता कर लिया है इसलिए बाइडन और नेतनियाहू ने 50 मिनट तक पून पर बाच्चीत के दोरान लगबग फाइनल कर दिया है कि अब इरान को 200 मिसाईल हमलों का जवाब जबरदस तरीके से दिया जाएगा बहले ये कियास लगाए जा रहे थे कि अमेरिका इसराइल पर दबाव बना चुपा है कि वो इरान के परमानू ठिकानों को दबाव नहीं करेगा लेकिन जब से अमेरिका को खूफिया जानकारी मिली है कि इरान ने भुकम कियाड में एटमी परिक्षन ही किया है तब से अमेरिका अब इसराइल को उसके एटमी ठिकानों पर हमला करने की हरी ज़ंडी दे चुका है ऐसा सूत्रों के जरीए दावे किये जा रहे है अब ये भी जान लीजे कि इरान ने 5 अक्तूबर को क्या किया था इसराइल के साथ बढ़ते संगर्ज के बीच 5 अक्तूबर को इरान के सिमनान प्रांथ में रिक्टर पैमाने पर 4.6 तीवर्टा का भुकम दर्ज किया गया भुकम का केंद्र कथित तौर पर सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक इरानी न्यूकलियर एनरजी प्लांट के करीब था इरान के सिमनान प्रांथ के कावीर रिगिस्तान में इरान ने परमानू परिक्षन किया है ऐसे अब दावे किया रहे हैं भुकम के समय और परमानू सुविधा के करीब होने के कारण इस बात की अटकले लगाई जा रही है कि एरान ने परमानू बम का प्रिक्षन किया है दावों के मताबिक भुकम का केंद्र सतह से लगबग 10 किलो मिटर नीचे और एक एराwnी न्यूकलीर एनर्जी प्लांट के करीब था भुकम के दौरान जिस तरहां की लहरे जमीन में उठती है ये लहरे वैसी नहीं थी ये लहरे वैसी थी जैसी न्यूकलीर विस्पोर्ट के बाद जमीन पर चलती है इसलिए दुनिया भर के रक्षा एकसपर्स और विग्ञानिक ये दावा कर रहे हैं कि इरान ने परमाणू परिक्षण किया है इरान ने इन दावों का खंडन नहीं किया है जिसमें दावा किया जा रहा है कि इरान ने आटम बमका टेस्ट किया है यूनिट 9900 का वार प्लैन इरान पर अद्रिश्य हमला इरान पर इसराइल एक बड़ा हमला करने जा रहा है इसमें हवा और समुंदर के रास्ते सबसे बड़े भीशन हमले होंगे एक अक्तूबर को जब इरान ने बलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमला किया था तो उस वक्त इरान की हाइबर सौनिक मिसाइल पते बन और पते टू ने इसराइली सेने ठिकानों को काफी नुकसान पहुँचाया था उस वक्त इसराइल का एर डिफेंस सिस्टम, आयरन डोम, एरो टू, एरो त्री और डेविट सिलिंग सभी इरानी मिसाईलों को रोप नहीं पाये थे लेकिन इसराइल के रक्षामंत्री का साब कहना है कि इरान का मिसाईल हमला नाकाम रहा है और अब हम उन पर हमला करने जा रहे हैं जर्देगे इसराइल डिफेंस पोस्ट की जासूसी यूनिट 9900 को लेकर रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट क्या कह रहे हैं खबरों के मुदाबिक इसराइल के रक्षामंत्री यॉफ गैलिंट ने आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 के कमांडर्स से बाचीत किये दावा किया गया है कि इरान पर जबरदस्थ हमले का प्लैन आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने बनाया है इसके लावा आईडियेफ की खूफिया यूनिट 9900 ने इरान के टॉप कमांडर पर हमले का प्लैन बनाया है जिसने 200 बैलिस्टिक मिसाइलों से इसराइल पर हमले का नित्रित किया था खबरे ये भी है कि IDF की खूफिया यूनिट 9900 का वार प्लान इतना जबरदस्त है कि इसराइल के रक्षा मंत्री ने इशारों ही इशारों में कह दिया है कि इसराइल अब इरान पर ऐसा हमला करने जा रहा है कि इरान को पता ही नहीं चलेगा कि क्या हुआ कब हुआ और कैसे हुआ अब सवाल उकता है कि क्या इसराइल से 2000 किलोमेटर गुरी पर मौजूद इरान पर हमला करना इतना असान होगा क्योंकि इरान की मिसाइल पावर जबरदस्त है इरान के सुप्रीम लीडर अली खामनेई भी 4 अक्तूबर को दावा कर चुके हैं कि इरान का मिसाइल हमला शानदार रहा है लगबग 5 साल बाद हजारों इरानियों के बीच में खामनेई नहीं एलान किया कि ये तो अभी इसराइल ने इरान का मिसाइल ट्रेलर देखा है अगर जरूरत पड़ी तो इरान इसराइल के वजूद को मिटाने के लिए बहुत बड़ा मिसाइल हमला कर सकता है अब ऐसे हालात में सवाल उटता है कि क्या इसराइल एरान पर भीशन हमला करने का जोके मुठा सकता है इसराइली मीडिया के मताबक अगर इसराइल हमला नहीं करेगा तो आने वाले 5 से 10 सालों में इसराइल का वजूद ही मिट जाएगा और अगर इसराइल एरान को तभा कर देता है तो इसराइल अगले 10 सालों में पूरे मिडिली स्ट में सूपर पावर बन जाएगा